ये देखिए, मैंने आपके सामने किया है अप्लाई और तुरंत ही इनका रिवर्ट आ गया है। Thank you for applying, शुक्रिया अप्लाई करने के लिए। आपकी एप्लीकेशन अगर सही लगती है तो कोई ना कोई इनकी तरफ से आपको कांटेक्ट करेगा। और यहाँ पर देखिए ऑलमोस्ट सारे ही डिपार्टमेंट में, चाहे वो बिजनेस डेवलपमेंट का हो या फिर कस्टमर सर्विस का क्यों ना हो, भर भर के यहाँ पर सभी डिपार्टमेंट्स में इनके यहाँ पर वैकेंसीज आई हैं। दोस्तों, आज की जो जॉब वैकेंसी की अपडेट मैं आप सभी के लिए लेकर के आई हूँ, ये बहुत ही बड़ी कंपनी से आई है। जी हाँ, इस कंपनी का नाम है phone pe और phone pe में अभी इस वक्त काफ़ी सारी प्रोफाइल में और India की काफ़ी सारी लोकेशंस पर चल रही हैं दोनों ही फ्रेशर एंड एक्सपीरियंस कैंडिडेट के लिए हायरिंग। आज की इस वीडियो में मैं आपको देने वाली हूँ पूरी जानकारी कि ये वैकेंसी कौन-कौन सी प्रोफाइल में है, India की कौन-कौन सी लोकेशंस पर है, कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, कौन सी वैकेंसी में आपको क्या काम करना होगा, सारी जानकारी आज मैं आपको दूंगी इस वीडियो में। लेकिन दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेक श्योर आपने चैनल को जरूर सब्सक्राइब किया हो और बेल आइकन को भी प्रेस किया हो। सो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सो फ्रेंड्स, आप मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पर देख सकते हैं, मैंने आप सभी के सामने यहाँ पर ओपन अप की है job now twenty four seven dot in की ऑफिशियल वेबसाइट। गाइज, मैं आपको बता दूं कि मैं जो भी opportunity आप सभी के लिए लेकर के आती हूँ, ये job now twenty four seven dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पर आप सभी के लिए पोस्ट हो जाती है। और साथ ही साथ जो opportunity नए चैनल Job Now 247 Live पर आती है, वो भी वैकेंसीज आपको यहाँ पर इस वेबसाइट पर दिखाई दे जाएगी। तो सबसे पहली जो opportunity यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है, ये phone pe की है। आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। गाइस, अब इस वैकेंसी की अपडेट देने से पहले मैं आपको एक बहुत बड़े हायरिंग इवेंट के बारे में बताना चाहूंगी, जो कि इस महीने की 21 तारीख को है। दोस्तों, अगर आप as an fresher technical field की कोई job opportunity या फिर कोई इंटर्नशिप opportunity सर्च आउट कर रहे हैं, तो अब आपके लिए मौका आ गया है एक ऐसे कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने का, जिसके जरिए आपको मिलेगा मौका बहुत सारी टेक अपॉर्चुनिटीज में अप्लाई करने का। इस कॉन्टेस्ट का नाम है Jobathon, जो कि हर महीने की 21 तारीख को होता है। इस बार का ये कॉन्टेस्ट होने वाला है 21 फरवरी को शाम के 8 बजे से लेकर के 10:30 बजे तक। ये कॉन्टेस्ट 4 पार्ट में होगा, टोटल 175 मार्क्स का, जिसमें 3 कोडिंग के पार्ट रहेंगे और 15 क्वेश्चन आपके क्विज के रहेंगे। तो टेक जॉब के लिए गीक्स फॉर गीक्स के इस जॉब कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने के लिए मैंने आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, साथ ही साथ पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन भी मैंने आप सभी के साथ शेयर कर दी है। तो फटाफट से डिस्क्रिप्शन को चेकआउट कीजिए और अपने लिए एक जबरदस्त सी टेक जॉब हासिल कीजिए। अब बात करते हैं इस job opportunity की। तो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं, यहाँ पर मैंने ऑलरेडी ओपन अप करी हुई है job now twenty four seven dot in की ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं, ये जो opportunity है ये एसोसिएट कैंपेन मैनेजर की प्रोफाइल पर है। देखिए, यहाँ पर आपकी ये जो opportunity रहेगी ये फुल टाइम job opportunity रहेगी। फ्रेशर और एक्सपीरियंस दोनों ही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। जिनके पास 0 इयर्स का एक्सपीरियंस है वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, जिनके पास 2 साल का एक्सपीरियंस है वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बेंगलोर लोकेशन की ये opportunity है, एसोसिएट कैंपेन मैनेजर प्रोफाइल है, PhonePe की ऑफिशियल वेबसाइट पर ही ये opportunity आई है। सैलरी पैकेज यहाँ पर देखिए 5.5 लाख पर एनम तक का यहाँ पर आपको पैकेज दिया जा रहा है। साथ ही साथ इंसेंटिव्स भी आपको अच्छे खासे प्रोवाइड किए जाएंगे। अब देखिए इस वैकेंसी में आपको काम क्या करना है, इस वैकेंसी की रिस्पॉन्सिबिलिटी सबसे पहले तो यहाँ पर आपको डिटेल्स में दी गई है, लेकिन शॉर्ट में मैं आपको बता देती हूँ कि यहाँ पर जो इनका एप्लीकेशन है वहाँ पर काफ़ी सारी कंपनियों के, बेसिकली ज़्यादातर फाइनेंशियल कंपनियों के एडवर्टीज़मेंट चलते हैं, तो आपको उनके जो कैंपेन है वो प्रॉपर तरीके से मैनेज करने हैं। जो टीम उन कैंपेन पे काम कर रही है उनके साथ आपको कोऑर्डिनेट करना है, ग्राफिक्स चेकआउट करनी है, सभी टीम के साथ अच्छे से कोऑर्डिनेट करना होगा। तो सिंपली यहाँ पर आपको अगर एडवर्टीजमेंट इंडस्ट्री में शौक है काम करने का, डिजिटल मार्केटिंग में आपको काम करने का शौक है, तो आपको उसी से रिलेटेड काम यहाँ पर करना होगा। उससे रिलेटेड अगर आप काम करना चाहते हैं तो ही आप यहाँ पर अप्लाई कीजिए, ठीक है। अब जानते हैं कि इस वैकेंसी में अप्लाई करने के लिए क्वालिफिकेशन क्या रिक्वायर्ड है, तो यहाँ पर आप चेकआउट कीजिए। इस वैकेंसी में क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें, वो कैंडिडेट जिन्होंने टायर टू कॉलेज से एमबीए किया हो वो कैंडिडेट यहाँ अप्लाई कर सकते हैं, प्लस जिनके पास दो साल का एक्सपीरियंस है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, या फिर जिन्होंने टायर वन कॉलेज से ग्रेजुएशन की हो। फ्रेशर जो कि अपना करियर डिजिटल मार्केटिंग एडवर्टीजमेंट में बनाना चाहते हैं वो ज़रूर यहाँ पर अप्लाई कीजिए। अब देखिए ये क्वालिफिकेशन होने के साथ साथ उनके पास एक्सेलेंट कम्युनिकेशन स्किल्स भी होनी चाहिए, एनालिटिकल स्किल्स भी अच्छी होनी चाहिए और साथ ही साथ मल्टीटास्किंग पर्सनैलिटी होनी चाहिए। यानी कि ऐसे कैंडिडेट चाहिए जो कि एक साथ काफ़ी सारा काम कर सके, प्रेशर थोड़ा हैंडल कर सके और साथ ही साथ टीम को भी लेकर के चल सके, ठीक है। अब ये जो opportunity आपको दिखाई दे रही है ये एक प्रोफाइल पे है, लेकिन जो मैंने आपको यहाँ पर अप्लाई बटन दिया है, ये जो अप्लाई बटन आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, अप्लाई नाउ का जो बटन यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, सिंपली आप यहाँ पर इसे क्लिक कीजिए, ठीक है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, देखिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुँच जाएंगे। जो opportunity मैंने आपको job now twenty four seven dot in पर बताई थी वो एज इट इज़ यहाँ पर ओपन अप होकर के आ जाएगी। अब देखिए अगर आप इस opportunity के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले एक और इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता देती हूँ। इसके अलावा जो opportunity आई है PhonePe में उनके बारे में भी मैं आपको कुछ जानकारी दे देती हूँ और उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि यहाँ पर आपको अप्लाई कैसे करना है, वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो यहाँ पर सिंपली यहाँ पर आपको जो करियर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है यहाँ पर क्लिक कीजिए। अब आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे, स्क्रॉल कीजिए, यहाँ पर दिखाई दे रही है सी ऑल opportunity, यहाँ पर सिंपली क्लिक कर दीजिए। आपने यहाँ पर क्लिक करा, देखिए काफ़ी सारी opportunity और भी यहाँ पर ओपन अप होकर के आ जाएंगी। अब देखिए ये opportunity कौन कौन से डिपार्टमेंट में है। अगर आप बिजनेस डेवलपमेंट में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो वो डिपार्टमेंट आप चूज़ कर सकते हैं। अगर आप बिजनेस एनवायरनमेंट में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो वो डिपार्टमेंट चूज़ कर सकते हैं। इंजीनियरिंग अगर आपने की है तो वो डिपार्टमेंट आप चूज़ कर सकते हैं। कॉर्पोरेट की भी अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पर है, कस्टमर सर्विस एक्सपीरियंस और ऑपरेशंस की भी यहाँ पर opportunity है, प्रोडक्ट मैनेजमेंट की भी यहाँ पर वैकेंसी है, टेक की भी वैकेंसी है, डेटा साइंस की भी यहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ आप सभी के लिए मौजूद है। इसके साथ साथ थोड़ा स्क्रॉल करने पर आपको डिज़ाइनिंग एंड क्रिएटिव्स की, जैसे कि आपको पता है कि आजकल ग्राफिक डिज़ाइनिंग का बहुत ज़्यादा स्कोप है उस डिपार्टमेंट के लिए भी यहाँ पर इनके पास काफ़ी सारी opportunity है। इसके अलावा आप यहाँ पर लोकेशन वाइज भी फिल्टर लगा सकते हैं। आपको अगर वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन चाहिए सिर्फ बेंगलोर की या गुड़गांव की या मुंबई की, तो आप सिंपली उस लोकेशन का भी यहाँ पर फिल्टर लगा सकते हैं। उसी लोकेशन की जो भी opportunity यहाँ पर होगी वो दिख जाएगी। तो यहाँ पर मैंने गुड़गांव चूज़ करके एक opportunity यहाँ गुड़गांव की है, गुड़गांव के साथ साथ मुंबई भी मैंने सेलेक्ट करा तो एक और opportunity आ गई, हैदराबाद मैंने सेलेक्ट करा तो एक और आ गई, पुणे मैंने यहाँ सेलेक्ट करा तो एक और आ गई। तो इस तरीके से आप जिस भी लोकेशन में चाहें वो सभी लोकेशन यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग ही आपको यहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो दिखाई दे जाएगी। अब टाइप में भी अगर आपको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर नौकरी चाहिए तो आप वो सेलेक्ट कर लीजिए, फुल टाइम चाहिए तो फुल टाइम, या इंटर्नशिप करनी है तो आप यहाँ पर इंटर्नशिप भी कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर तीनों का ही फिल्टर है आप सभी के लिए। अब अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर opportunity देखिए, सिंपली यहाँ पर क्लिक कीजिए, पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन वैकेंसी के बारे में आप रीड आउट कीजिए। काफ़ी सारे बेनिफिट आपको फ़ोन पे काम करने के लिए यहाँ पर देता है, जैसे कि आपको इंश्योरेंस बेनिफिट मिलते हैं, मेडिकल इंश्योरेंस मिलता है, क्रिटिकल इंश्योरेंस मिलता है। अकॉर्डिंग टू द पोस्ट आपको यहाँ पर सैलरी के साथ साथ काफ़ी अच्छी जो फैसिलिटीज़ हैं वो प्रोवाइड की जाती है, एम्प्लॉयज़ बेनिफिट्स प्रोवाइड किए जाते हैं, तो वो भी उसकी भी डिटेल यहाँ पर आपको दी गई है। तो आप इसको रीड आउट कीजिए और उसी जॉब के नीचे है आपका अप्लाई फॉर्म का बटन। अगर आप चाहें तो लिंक्डइन से डायरेक्टली अपनी प्रोफाइल को अटैच कर सकते हैं। अगर आपकी लिंक्डइन पर प्रोफाइल नहीं है तो यहाँ पर देखिए आपको सिंपली अपना नाम लिखना होगा। मैं फटाफट से ये भी आपको बता देती हूँ कैसे भरना है। यहाँ पर मैंने लिख दिया है अपना नाम, फर्स्ट नेम, फिर लिख दिया है लास्ट नेम, फिर यहाँ पर मैंने अपनी डाल दी है आईडी, ईमेल आईडी आपको करेक्ट करेक्ट डालनी है क्योंकि इसी ईमेल आईडी के ज़रिए जो एचआर है आपको संपर्क करेंगे, आपको जो है कनेक्ट कर पाएंगे। इसके बाद फ़ोन नंबर भी आपको यहाँ पर सही सही डालना है, इसी के ज़रिए आपको एचआर जो है वो कांटेक्ट करने वाले हैं, तो फ़ोन नंबर भी आपको यहाँ पर सही सही जो है वो फिल करना होगा। फ़ोन नंबर अटैच करने के बाद यहाँ पर आपको अपना रिज्यूमे जो है वो सेलेक्ट करना होगा। तो रिज्यूमे भी मैंने यहाँ पर अपना सेलेक्ट कर दिया है। कवर लेटर अगर आपके पास है तो कवर लेटर सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद आपको अपनी स्कूल की इन्फॉर्मेशन डालनी है कि आपने कहाँ से स्कूलिंग करी, तो यहाँ पर आप अपना बोर्ड सेलेक्ट कर लीजिए। अब जैसे कि यहाँ पर रिक्वायरमेंट है स्कूल और डिग्री की, तो आपको यहाँ पर अपनी डिग्री जो है वो सेलेक्ट करनी होगी, स्कूल जो है आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। फिर आपको अपना डिसिप्लिन सेलेक्ट करना है कि आपने किस डिसिप्लिन से आपने अपनी डिग्री हासिल की है। स्टार्टिंग डेट आपको बतानी होगी, एंडिंग डेट आपको बतानी होगी, तो वो भी आप यहाँ पर बता दीजिए कि कौन से ईयर में आपने अपनी जो ग्रेजुएशन है या जो भी डिग्री है आपने हासिल की है, तो उसके अकॉर्डिंग अपनी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पर डाल दीजिए। ठीक है, अगर आपके पास लिंक्डइन प्रोफाइल है तो बहुत अच्छी बात है, आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन नहीं है तो आपको सिंपली ऐसे ही जो है अप्लाई करना होगा। अब ईयर ऑफ एक्सपीरियंस सेलेक्ट करिए, फिर उसके बाद अपना कंपनसेशन सेलेक्ट कीजिए, ठीक है, फिर जेंडर सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद अपनी इंडस्ट्री जो है वो सेलेक्ट कीजिए। तो अब according to your post, according to your qualification आपको ये सारी चीज़ें जो है वो सेलेक्ट करनी है और उसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पर अप्लाई करना है। सिंपली जो सबमिट एप्लीकेशन का जो बटन है वो क्लिक कर दीजिए। अब देखिए सबमिट एप्लीकेशन के बटन पर क्लिक करते ही आ गया है इनका मैसेज, यानी कि जो मेरी एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली यहाँ पर हो गई है सबमिट। तो आपको इसी तरीके से अपना एप्लीकेशन जो है सबमिट करना है और यहाँ पर अप्लाई करना है।